हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मुद्दे पे बात करेंगे जो हर स्टूडेंट अपनी प्रिपरेशन के दौरान फेस करता है, वो है Consistency. हमें Consistency मैनेज करने में डिफ़िकल्टी होती है, हम मैनेज नहीं कर पाते तो हमें कहीं ना कहीं एक डिप्रेशन सा फील होता है, नेगेटिव सा फील होता है। होता क्या है, कभी-कभी हम कोई मोटिवेशनल वीडियो देख लेते हैं या फ्रेंड सर्कल में किसी का सिलेक्शन हो जाता है, किसी एग्ज़ाम में किसी का सिलेक्शन हो जाता है, तो हमें थोड़ा सा निराशा हाथ लगती है। मोटिवेशनल वीडियो देखने के बाद हमें मोटिवेशन सा मिलता है कि हमें भी कुछ लाइफ में करना है। और उसके बाद हम बैठते हैं टाइम टेबल बनाने, जो कहीं ना कहीं हमारी कैपेसिटी से ज़्यादा हम बना लेते हैं। जैसे पंद्रह घंटे तक पढ़ने का हम टाइम टेबल बना लेते हैं और ये हर किसी के साथ होता है। मैं भी कभी मोटिवेशनल वीडियोस देखता था मेरे प्रिपरेशन के टाइम, तो मैं ऐसे टाइम टेबल बना लेता था जो मेरे से एक या दो दिन उससे ज़्यादा फॉलो नहीं हो पाता था। मतलब एक दो दिन में मैं गिव अप कर देता था कि टाइम टेबल मेरे से नहीं फॉलो हो रहा। तो उसके बाद मुझे ज़्यादा निराशा हाथ लगती थी, ज़्यादा नेगेटिव मुझे फील होता था, डिप्रेशन सा फील होता था कि मैं तो कुछ कर ही नहीं रहा हूँ। लेकिन कहीं ना कहीं हम अगर एक्चुअल में देखें तो वो टाइम टेबल जब हम हमने बनाया था उस टाइम कहीं ना कहीं हमारी एनर्जी ज़्यादा थी, हम ज़्यादा मोटिवेटेड थे। हमने आवेश में आके वो टाइम टेबल बनाया जो हमसे एक्चुअल में फॉलो नहीं होने वाला है, और जो कि गलत नहीं है। It's quite natural कि आप जो भी टाइम टेबल बनाओगे वो आप फॉलो नहीं कर पाओगे, प्रॉपर आप उसको फॉलो नहीं कर पाओगे, क्योंकि आप एक इंसान हैं, ह्यूमन माइंड है, वो एक रोबोट तो है नहीं कि आपने एक टाइम टेबल फीड कर दिया उसको एज it is वो फॉलो कर लेगा। और ऐसा मेरे साथ भी होता था, जब मैं प्रिपरेशन करता था, मेरे प्रिपरेशन के टाइम मैं जो टाइम टेबल बनाता था उसको प्रॉपर एकदम फॉलो नहीं कर पाता था। और it's quite natural कि ऐसा हर एस्पिरेंट्स के साथ होता है, चाहे वो टॉपर हो चाहे एवरेज स्टूडेंट हो, सबके साथ होता है। हम टाइम टेबल जब बनाते हैं वो रियलिस्टिक टाइम टेबल बनाते हैं, थोड़ा सा आइडियल सिचुएशन को हम ले लेते हैं, लेकिन जब उस टाइम टेबल को हम एक्चुअल में फॉलो करेंगे तो उसमें कुछ हिकअप्स हमें आते हैं। होता क्या है, जैसे कभी हम डिनर में ज़्यादा खाना खा लेते हैं तो बारह बजे तक का अगर हमने टाइम टेबल बनाया रात में तो हम दस बजे भी सो जाते हैं। बट ओवरऑल देखा जाता है तो it is okay, it is okay to sleep early sometimes, over eating करना it is okay, it is okay to watch movie sometime, watch your favourite serial sometime, but what matter most is coming back with more energy, more enthusiasm to your schedule. और आप कैसे वापस से चीज़ों को फॉलो करते हैं, कैसे आप बाउंस बैक करते हैं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसलिए इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आप कैसे अपनी Consistency मेंटेन रख सकते हैं, कैसे उसको बरकरार रख सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम आउटपुट आप ला सकते हैं अपनी स्टडी में। ऐसा तो है नहीं कि आप इसे फॉलो करने पे हंड्रेड परसेंट कंसिस्टेंट हो जाओगे। कोई भी टॉपर हंड्रेड परसेंट कंसिस्टेंट नहीं होता है। जो भी टाइम टेबल उसने बनाया है उसको हंड्रेड परसेंट फॉलो नहीं कर सकता है, चाहे उसकी रैंक वन ही क्यों नहीं हो एग्जाम में। फिर भी कुछ चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं, जो आप अपना टाइम टेबल, जो भी आपके गोल सेट कर रहे हो उसमें डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा, Consistency मेंटेन करने में आपको हेल्प करेगा। इसमें दो तीन चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा जिससे आपको ज़्यादा कंसिस्टेंट रहने में आपको मदद करेगी। सबसे पहले और इम्पोर्टेंट चीज़ है उसमें मेक टाइम टेबल, और वो आपका टाइम टेबल जो है वो वीकली आप बनाओ।
उसको आप मंथली और ईयरली टाइम टेबल आप सेट नहीं करो, क्योंकि होता है क्या है, जब आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमेशा सिचुएशन एक जैसी नहीं रहती। जैसे कभी सर्दी है, कभी गर्मी है, कभी आपका आउटपुट जो है वो ज़्यादा है, कभी आपका मोटिवेशन है जो ज़्यादा है, कभी आप थोड़ा सा लो फील करोगे, तो वो जो टाइम टेबल आप मंथली कभी मत बनाओ। मंथली आप टाइम टेबल बनाओगे तो देर आर चांसेस कि आप उस टाइम टेबल को कम फॉलो कर पाओगे। इसलिए जो भी आप टाइम टेबल बना रहे हो उसको वीकली बनाओ, वीक में ब्रेक्स करो टाइम टेबल को। वीकली टाइम टेबल बना के नेक्स्ट वीक में, इस वीक में आप क्या फॉलो नहीं कर पाए उस हिसाब से अपने टाइम टेबल को ट्वीक करो। जब लास्ट वीक आपने पूरा टाइम फॉलो कर लिया अपना टाइम टेबल, जब नेक्स्ट वीक का टाइम टेबल बनाओगे last day of the week को, तो उस टाइम देखो कि आपने लास्ट वीक में कौन सी चीज़ें थी जो आप नहीं कर पाए, क्या आपको हिकअप्स आए लास्ट वीक में, क्या उसमें मुश्किलें थी जो आप नेक्स्ट वीक का जब टाइम टेबल बनाओ तो उसमें आप ऐड करो उन चीज़ों को, उन चीज़ों को कंसिडर करो। मतलब एक ऐसा टाइम टेबल बनाओ जिसको आप एक्चुअल में फॉलो कर पाओ। तो इसलिए वीकली टाइम टेबल शेड्यूल बनाओ आप और उसको फॉलो करो, और उस वीकली में भी आप ट्राई करो कि अपने जो गोल्स है उसको डेली ब्रेक करने के ट्राई करो। अब जो दूसरी चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है जो आपके गोल्स है, जो आपके प्लान्स है, वो रियलिस्टिक होना चाहिए। What do I mean by realistic plan, कि आप जो प्लान बना रहे हो, जो कुछ भी आप करने का प्लान बना रहे हो, जैसे मानो आपने एसएससी क्रैक करना है या आपने प्लान कर लिया कि मुझे यूपीएससी क्रैक करना है, तो वो कहीं ना कहीं आपको रियलिस्टिक होना चाहिए। आपको आवेश में आके वो चीज़ नहीं सोचना चाहिए कि मैं पाँच महीने या चार महीने में यूपीएससी कर लूँगा या एसएससी का एग्ज़ाम क्लियर कर लूँगा, तो उसी हिसाब से आप टाइम टेबल बना रहे हो। टाइम टेबल आपका या आपका जो गोल है वो थोड़ा रियलिस्टिक होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि एक्चुअल में चीज़ें कैसे चलती है। आप किसी और का मोटिवेशनल वीडियो या और की सक्सेस स्टोरी सुन के आपको अपने गोल सेट नहीं करने चाहिए, वो थोड़े रियलिस्टिक होना चाहिए। होता है क्या है, हम जब कम टाइम में कुछ ज़्यादा चीज़ें प्लान कर लेते हैं, जैसे दो महीने में मुझे एसएससी क्रैक करना है या छः महीने में मुझे यूपीएससी क्रैक करना है, लेकिन अगर हम उन चीज़ों को रियलिटी के हिसाब से देखें तो it is not possible to crack UPSC in six month. Just six month is not enough. तो उससे क्या होता है, जब हमसे नहीं हो पाएगी वो चीज़, हमने रियलिस्टिकली उसको सेट नहीं किया, अनरियलिस्टिक थी वो चीज़ और वो हमसे नहीं हो पाएगी, तो उससे हमें ज़्यादा नेगेटिविटी आएगी और वो हमें ज़्यादा नुकसान करेगा। मतलब हमें टाइम टेबल और गोल सेट करके सब कुछ चलने का जो फ़ायदा होना चाहिए वो फ़ायदा कम और हमें वो चीज़ ज़्यादा नुकसान करने वाली है। इसलिए जो भी हमारे टारगेट्स है, जो भी हमारे गोल्स है, वो थोड़े रियलिस्टिक होने चाहिए, रियलिटी के हिसाब से होना चाहिए कि कौन सी चीज़ कितने दिन में पॉसिबल है। उसको आप सिलेबस के हिसाब से देख लो, आप ऐसे प्लान कर लो कि एक दिन में आपको हंड्रेड वन वर्ड सब्सटीट्यूशन याद करने हैं, तो वो थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है। उन चीज़ों को ग्रेजुअली आपको इम्प्रूव करना पड़ेगा। आप तीस चालीस जितने आप कर सकते हो, एक्चुअल में रियलिटी कितनी है आप में कितना पोटेंशियल है, जितना कर सकते हो उतना ही सेट करो। तो आपके जो टारगेट्स, आपके जो गोल्स है वो रियलिस्टिक होना चाहिए, जो अचीवेबल है वो टारगेट आपके होने चाहिए। उसके बाद जो तीसरी चीज़ है वो है give enough rest to your mind और बॉडी। जैसे हम प्रिपरेशन की बात करें तो जो सबसे इम्पोर्टेंट बॉडी पार्ट्स है हमारा वो है माइंड। सब इन्फॉर्मेशन वहीं गैदर होने वाली है। अगर उसको प्रॉपर रेस्ट और प्रॉपर न्यूट्रिशंस आपके नहीं मिलेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी consistency बरकरार नहीं रहेगी। उससे क्या होता है, आपको पढ़ाई में बोरियत आने लग जाएगी और आप पढ़ते पढ़ते सोने लग जाओगे। ऐसी वाली चीज़ें जब होती है वो तब होने स्टार्ट होती है जब आपका माइंड टायर्ड रहता है और आपका एक्चुअल में जो एनर्जी रहनी चाहिए आपकी बॉडी में वो नहीं है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, प्रॉपर रेस्ट ले सकते हैं। एट आवर की जो स्लीप पैटर्न है आपका वो होना चाहिए, कम से कम सेवन टू एट आवर आपको सोना चाहिए। उसके अलावा जो आप प्रॉपर डाइट आपको रखनी पड़ेगी और उसके अलावा कई सारी रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ है, जैसे आप बाहर खेलने जा सकते हैं आधा घंटा एक घंटा। उसके बाद मूवीज़ आप देख सकते हैं, सीरियल्स देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे दिन आपको देखनी है, बट एक दिन में आधा घंटा एक घंटा आप इस चीज़ के लिए निकाल सकते हैं, जिससे आपका माइंड फ्रेश हो जाएगा। फैमिली मेम्बर्स के साथ आप टाइम स्पेंड कर सकते हैं या फ्रेंड्स के साथ आप घूम के आ सकते हैं। बट ये चीज़ें ओकेजनली करनी है आपको, ऐसा नहीं है कि आप डेली पाँच छः घंटे इस चीज़ में स्पेंड करो तो फिर आपके जो एक्चुअल गोल है उसके लिए आपके पास टाइम नहीं बचेगा। बट ये चीज़ें भी ज़रूरी है, आपको एक घंटा डेली का इन चीज़ों के लिए निकालना पड़ेगा, जिससे आपका माइंड ना थोड़ा फ्रेश रहेगा, चीज़ों को रिटेन करने में आपको मदद मिलेगी। जब आपका माइंड फ्रेश है तो देखो आप जो भी चीज़ पढ़ते हो वो आपके माइंड में एक्चुअल में रिटेन रहेगी, ज़्यादा टाइम तक आपको याद रहेगी। तो ये चीज़ रखनी है। और आप रोबोट तो हो नहीं जो एक्चुअल जो भी प्रिंटेड है एज इट इज़ आपके माइंड में घुसता जाएगा। इसको भी थोड़ा रेस्ट मिलना चाहिए। जैसे आपको कोई भी आप मशीन यूज़ करते हो उसको प्रॉपर ग्रीस और ऑयल करना पड़ता है टाइम टू टाइम, वैसे ही आपके माइंड को भी रेस्ट चाहिए, उसको न्यूट्रिशियस फूड चाहिए जिससे आप वो प्रॉपर इन्फॉर्मेशन को रिटर्न कर पाए। ये कुछ चीज़ें हैं जो आप प्रिपरेशन के टाइम में ध्यान रखो। और जब आप जो भी गोल आप टारगेट या टाइम टेबल आप सेट कर रहे हो, ये चीज़ें अगर आप ध्यान में रखोगे तो बिलीव में आपकी consistency धीरे धीरे अपने आप मेंटेन रहेगी। आपको पॉजिटिव फील होगा तो आप आपको पढ़ने का भी मन करेगा, आपका जो भी टारगेट है उसको अचीव करने का मन करेगा। इतना ही है इस वीडियो में consistency के ऊपर। आपका रियल मोटिवेशन, रियल गोल और रियल टारगेट्स आपके होने चाहिए, जिससे आपको consistency में डेफिनेटली हेल्प मिलेगी। इसके साथ साथ आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन में अगर आपको मेंटर्स और अच्छे एजुकेटर्स की हेल्प की ज़रूरत है तो आप अनअकैडमी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करा रहे हैं, या एसएससी हो, यूपीएससी हो, बैंक के एग्ज़ाम हो या बाकी कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, वहाँ पे टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाई कराते हैं, अपने सिलेबस और पैटर्न के हिसाब से तैयारी करवाते हैं। और तो आप अनअकैडमी ज्वाइन कर सकते हैं। अनअकैडमी जब ज्वाइन करोगे आप तो मेरा coupon code mister true tales use कर सकते हैं, जिसमें आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और एसएससी के स्पेशल बैचेस अभी अनअकैडमी पे लाइव है, तो जो बच्चे एसएससी की तैयारी कर रहे हैं वो अभी उन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं और इंडिया के टॉप एजुकेटर से आप पढ़ सकते हैं। This is all in this video. I hope कि आपको consistency में अ, मेरी बताए हुए पॉइंट्स आपको मदद करेंगे और ये प्रैक्टिकल चीज़ें हैं जो मैंने इस वीडियो में बताई है। अ, तो आशा करता हूँ आप इनको फॉलो करेंगे। This is all in this video. Thank you guys, thanks for watching.